Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो Master Degree के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत बड़ा खबर है, क्योंकि IGNOU के तरफ से Public Relation Officer के पोस्ट का वैकेंसी आया है। एडवर्टीजमेंट आप लोग अपने स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होगे, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, पीडीएफ फाइल Telegram चैनल पे अपलोड कर दिया गया है ना। इस वीडियो में हम लोग डिटेल में इस एडवर्टीजमेंट के बारे में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। ah helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, IGNOU के स्टूडेंट हो तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। और देखो, आए दिन IGNOU की तरफ से एडवर्टीजमेंट भी आते हैं। नॉर्मली आप लोग देखते होंगे कैंपस प्लेसमेंट सेल का, जो कि प्राइवेट कंपनी में जॉब होती है, लेकिन ये प्योर गवर्नमेंट जॉब है जो IGNOU की तरफ से प्रोवाइड किया जा रहा है। एंड ये जो पोस्ट है वो है Public Relation Officer, एंड इसका ये जॉब भी होगा आपको IGNOU यानी कि Indira Gandhi National Open University में as a Public Relation Officer। जो जॉब है वो प्योर गवर्नमेंट जॉब है। जो सैलरी है, लुक एट द सैलरी, 78,800 से लेके 2,09,200, लेवल 12 का जॉब है, अंडर 7 पे कमीशन, बट सिर्फ एक ही पोस्ट है और एक ही पोस्ट के लिए ये एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है। नाउ uh, इसका जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन है और एक्सपीरियंस है वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है, क्योंकि सबसे पहले आप लोग को यही जानना होगा कि आप ये पोस्ट में अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो या नहीं हो। तो पोस्ट के बारे में आपको पता चल गया कि Public Relation Officer का पोस्ट है, जनरल स्टूडेंट के लिए ही है, एंड सिर्फ पोस्ट है एक, सैलरी है 78,800 से 2,09,200, लेवल 12 का जॉब है, अंडर 7 पे कमीशन। जो अपर एज लिमिट है वो है 52 इयर्स एज ऑन 12 जनवरी 2023। ओके, नाउ जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन उसको ध्यान से समझो। आपके पास एक पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होना चाहिए विद 55% मार्क्स, बट प्रीफर किया जाएगा जर्नलिज्म में अगर आपका Master Degree रहा तो, ठीक है। पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री रहा 55% रहेगा, आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन प्रीफर किया जाएगा जर्नलिज्म में अगर आपका Master Degree रहा तो। एंड उसके साथ साथ में ये आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री तो होना चाहिए 55% मार्क्स प्रीफरेबली इन जर्नलिज्म, लेकिन उसके साथ साथ में आपके पास 8 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए in public relation work, and most probably अगर आपका यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशन में रहे तो वो उसको ज़्यादा प्रीफर किया जाएगा। तो यहाँ पे इस तरीका से फिल्टर किया गया है ना कि पहले बोला गया है post graduate degree from a recognise university with 55%, and उसमें बोला गया कि उसमें प्रीफर किया जाएगा जर्नलिज्म में अगर आपने Master Degree किया होगा तो। उसके साथ साथ में बोला गया कि 8 साल का एक्सपीरियंस होगा पब्लिक रिलेशन वर्क में तो आप कर सकते हो, लेकिन उसमें भी प्रीफर किया जाएगा अगर आपने यूनिवर्सिटी या हायर एजुकेशन में as a public relation work किया होगा तो। एंड डिजायरेबल में ये बोला गया है कि अगर वो यूनिवर्सिटी या जो इंस्टीट्यूशन है वो अगर डिस्टेंस एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में अगर आपने एक्सपीरियंस हासिल किया है तो वो उसको ज़्यादा प्रिफर प्रेफरेंस दिया जाएगा। तो आप लोग को एलिजिबिलिटी समझ में आया, आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री रहेगा, बाकी अदर भी प्रोग्राम में अगर रहेगा तब भी आप चलेगा, आई मीन अप्लाई कर सकते हो, लेकिन प्रेफरेंस दिया जाएगा जर्नलिज्म में अगर आपका Master Degree रहा तो। एंड उसके साथ साथ में अकेला सिर्फ आपका पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री रहेगा तो ही आप अप्लाई नहीं कर सकते, उसके साथ साथ में आपके पास आठ साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए इन पब्लिक रिलेशन वर्क, और यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूशन ऑफ हायर एजुकेशन में रहे तो उसको ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा। प्लस अगर आपका डिस्टेंस एजुकेशन में इंस्टीट्यूट एक्सपीरियंस रहेगा तो उसको और ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा। तो ये है एजुकेशन क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस का डिटेल, समझ में आया। अप्लाई आप लोग कैसे कर सकते हो, तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे पोर्टल बनाया गया है। यहाँ पे पहले ये व्यू एडवर्टीजमेंट के ऊपर क्लिक करोगे तो ये पीडीएफ फाइल ओपन होगा। उसके बाद से आप लोग को पहले अप्लाई करना है यहाँ पे, और किस तरीके से अप्लाई करना है ये यूजर जो मैनुअल दिया गया है ना उसमें सारा चीज़ बताया गया, ठीक है। तो आप लोग सिंपली यहाँ पे पहले इस पोर्टल पे आओगे, उसके बाद से साइन अप के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पे user name and password create करोगे, उसके बाद से लॉगिन करोगे। लॉगिन करने के बाद से उसके बाद क्या क्या करना है वो यूजर मैनुअल में सारा डिटेल दिया हुआ है, कुछ समझ में ना आए तो मुझसे पूछ लेना। ओके, नाउ ये जो फॉर्म फिलअप करना है आपको, ये ऑनलाइन तो फिलअप करना है, लेकिन ऑनलाइन फिलअप करने के बाद से उसका प्रिंट आउट निकाल कर इसको ऑफलाइन भेजना भी है, ठीक है। यहाँ पे इस चीज़ का जानकारी दे दिया गया और एड्रेस भी दे दिया गया है। The form should be sent by the speed post to the deputy registrar requirement cell administration division, room number thirteen, block number seven, Indira Gandhi National Open University one one zero zero six eight on और बिफोर बाईस जनवरी। और एनवेलप के ऊपर लिखना होगा application for the post of public relation officer. तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट दे दिया है गया है कि कब से आप अप्लाई कर सकते हो। ये पोर्टल से अप्लाई कर सकते हो आप लोग बारह दिसंबर, यानी कि आज ग्यारह दिसंबर है, कल से आप अप्लाई कर सकते हो। लास्ट डेट ऑनलाइन अप्लाई करने का है बारह जनवरी। एंड जो फॉर्म आप लोग फिलअप करने के बाद से उसको प्रिंट आउट करके जो भेजोगे उसका लास्ट डेट है बाईस जनवरी। तो आपको समझ में आ गया। सो जो भी स्टूडेंट का ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन है एंड ये एक्सपीरियंस है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। एक ही पोस्ट है लेकिन Public Relation Officer का पोस्ट है एंड सैलरी बहुत अच्छा है और गवर्नमेंट जॉब है और इसमें कोई भी एग्जाम नहीं है, डायरेक्ट आपका इंटरव्यू से ही एग्जाम होगा। क्योंकि इसका प्रोसेस इस तरीके से होगा कि जितने भी स्टूडेंट ये एसेंशियल जो क्वालिफिकेशन दिया गया एक्सपीरियंस जिनके पास भी है तो वो फॉर्म फिलअप करके भेजेंगे, उसके बाद से उसको स्क्रूटनी किया जाएगा, स्क्रीन किया जाएगा, उसके बाद से आपको बुलाया जाएगा इंटरव्यू देने के लिए Indira Gandhi National Open University में एंड वहाँ से फिर आपको इंटरव्यू देने के बाद से फिर सिलेक्शन हो जाएगा। तो कोई एग्जाम नहीं है, डायरेक्ट आपका इंटरव्यू होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग को समझ में आ गया। उसके बाद से यहाँ पे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट नोट है जो आप लोग खुद से भी पढ़ सकते हो। फाइव परसेंट रिलैक्सेशन दिया गया है वो सभी स्टूडेंट जो एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं। साथ ही साथ जो फीस है वो लगेगा आपको one thousand rupees general category के लिए, सिक्स हंड्रेड रुपीज़ बाकी S C S T E W S और वोमेन कैंडिडेट के लिए और P W B D candidate के लिए कोई भी फी नहीं लगेगा। उसके साथ साथ में यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया गया, नॉर्मल से इंस्ट्रक्शन जो आप लोग खुद से भी पढ़ सकते हो। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो आप लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करोगे उसका प्रिंट आउट निकाल के आपको इस एड्रेस पर भेजना पड़ेगा और जो इन्वलप है उसके ऊपर लिखना होगा बोल्ड लेटर में Public Relation Officer, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे जनरल कंडीशन सारा कुछ दिया गया है कि अगर आपके पास ओबीसी सर्टिफिकेट है तो उसमें नॉन क्रीमी लेयर का प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में इशू होना चाहिए। उसके बाद से सारा जनरल इन्फॉर्मेशन दिया गया जिसको आप लोग खुद से भी पढ़ सकते हो। अगर नहीं समझ में आया तो मुझसे पूछ लेना। तो समझ में आ गया आप लोग को। मेनली इंपॉर्टेंट यही है कि एडवर्टीजमेंट रिलीज किया गया IGNOU की तरफ से Public Relation Officer का एक पोस्ट है। जो जॉब होगा वो आपका गवर्नमेंट जॉब होगा एंड जो सैलरी होगा वो 78,800 से 2,09,200, लेवल 12 का जॉब है, अंडर सेवन पे कमीशन। जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री आपके पास होना चाहिए। अगर आपके पास जर्नलिज्म का पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है तो उसको ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा। 55% मार्क्स आपका होना चाहिए पोस्ट ग्रेजुएशन में, और अगर आप S C S T candidate candidate हो तो आपका 50% मार्क्स आएगा तभी चलेगा। और इसके साथ साथ आपके पास 8 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए in public relation work. Prefer उनको किया जाएगा जिनका यूनिवर्सिटी या हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में एक्सपीरियंस है, एंड और ज़्यादा प्रेफरेंस उनको दिया जाएगा जिनका डिस्टेंस एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में एक्सपीरियंस है। ओके, एंड जो लास्ट डेट है वो है 12 जनवरी, स्टार्टिंग डेट है 12 दिसंबर और फॉर्म सेंड करने का लास्ट डेट है 22 जनवरी। सो, आप लोग को सारा चीज़ समझ में आ गया ना। लास्टली वन थिंग कि बहुत से स्टूडेंट को ये डाउट होगा कि आखिर ये Public Relation Officer का मतलब क्या होता है और इनका काम क्या होता है। तो आप लोगों को पता होगा, देखो मीडिया से जितने भी इंटरेक्शन रहता है या IGNOU कोई भी नया कोर्स लॉन्च कर रहा है उसका एडवर्टीजमेंट करवाना है, या IGNOU का जितना भी चीज़ें होती है, आई मीन कोई प्रोग्राम हो रहा है, नया रीजनल सेंटर बन रहा है, बहुत सारी चीज़ें होती है आप लोग को पता है, और हर एक एक चीज़ मीडिया में पब्लिश होता है। IGNOU का कोई भी एक्टिविटीज़ होता है तो मीडिया का सारा चीज़ हैंडल करना, एक स्पोक पर्सन जो आ, कोई भी अगर मीडिया कर्मी की तरफ से कोई भी अगर रिस्पॉन्स माना जाता है तो जो CPRO होते हैं, जो चीफ Public Relation Officer होते हैं, उनकी तरफ से ये स्टेटमेंट जाता है। प्लस जो आ, आप लोगों ने देखा होगा कि हर बार जब एग्जाम स्टार्ट होता है तो एग्जाम स्टार्ट होने से पहले जो प्रेस रिलीज किया जाता है या बाकी अदर चीज़ों के लिए भी जो प्रेस रिलीज किया जाता है वो सारा चीज़ जो Public Relation Officer है वही मैनेज करते हैं। तो इन शॉर्ट जित ब्रांडिंग करना हो या फिर जितना भी पीआर इवेंट हो, ठीक है, और प्रेस रिलीज हो, ये जितना भी मीडिया कम्युनिकेशन, ये सारा चीज़ का जो आई मीन काम है वो सारा चीज़ Public Relation Officer ही हैंडल करता है और वही पोस्ट है। तो समझ में आ गया आप लोग को Public Relation Officer का वर्क। सो यही सब था इस वीडियो में IGNOU की तरफ से Public Relation Officer का एक पोस्ट के लिए जो एडवर्टीजमेंट रिलीज किया गया उसके बारे में आप लोग को डिटेल इन्फॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप ah helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो हर एक एक ट्रस्टेड एंड ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.